सब 2022 के मॉडल्स का प्राइस टोटल 3% से बढ़ा है। और नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? एंड आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ best scooty for college student in 2022। College life आप मानो या ना मानो सबसे बेस्ट टाइम होता है अपनी लाइफ का। यस, स्टडी का थोड़ा सा स्ट्रेस रहता है बट उसके अलावा जो लाइफ की सच्ची इंजॉयमेंट होती है वो यहाँ होती है। ट्रस्ट मी, लाइफ में हर कोई एक टाइम आने के बाद वो मोमेंट मिस करता है और बोलता है वो भी क्या दिन थे यार। ऐसे अच्छे मोमेंट्स को चार चांद लगा देती है एक बाइक या फिर स्कूटर। और इसीलिए ये वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे कुछ अच्छे स्कूटर शेयर करने वाला हूँ। Best bike for college student का वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया है, अगर आप लोगों को चाहिए तो I link में मिलता रहेगा। टोटल 8 स्कूटर्स ऐड किए हैं मैंने ये लिस्ट में और सबका 2022 का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस और साथ में माइलेज और सीट हाइट भी मैंने शेयर किया है। कॉलेज स्टूडेंट की चॉइस ऑलवेज होती है ज़्यादा स्टाइलिश दिखने वाला, ज़्यादा फीचर्स वाला या फिर अच्छे पावर वाला, या तो स्कूटर या तो बाइक। स्कूटर ईजी होता है सिटी के अंदर कंट्रोल करने के लिए एज वेल एज हाईवे पे थोड़ा फन करने के लिए, या फिर वीकेंड में कॉलेज के बाद अपने फ्रेंड्स के साथ कहीं पे जाना हो तो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है स्कूटर। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बोलूंगा कि अगर आप लोगों को बेस्ट स्कूटर ऑफ 2022 का लिस्ट चाहिए सो आप लोगों को नीचे कमेंट करना है। एंड मैं आप लोगों को से रिक्वेस्ट करूंगा कि please do follow me on my Instagram and Facebook. अगर आप लोगों को कोई डाउट है तो आप लोग मुझे वहां पे पर्सनली मैसेज करके हम लोग वहां पे चैट कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं अपना लिस्ट। लिस्ट में 8वें नंबर पर है Hero Maestro Edge 125। Modern and retro look का सही कॉम्बिनेशन है ये स्कूटर। लेटेस्ट फीचर्स के साथ ये स्कूटर का ऑन रोड प्राइस जाता है 96,000 और लेटेस्ट हीरो कनेक्ट वाला मॉडल का प्राइस जाता है 1,06,000। ये मेरे यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, आपके यहाँ पे अगेन थोड़ा बहुत प्राइसिंग ऊपर नीचे हो सकता है। मैं आपको रिकमेंड करूँगा प्रिस्मेटिक कलर प्लस ब्लूटूथ, उसका लुक काफ़ी अच्छा है, ड्यूअल कलर स्कीम में काफ़ी अच्छा प्रेजेंस देता है। उसमें बहुत सारे फीचर्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे like LED headlight, fully digital instrument cluster, disc brake आप लोगों को मिल जाएगा, side stand, engine cut off sensor भी उसके अंदर आता है, एलॉय व्हील्स आ जाते हैं, i3S का सिस्टम आ जाता है और आयरन मैन जैसा स्टाइलिश इंसिग्निया आता है जो कि स्टार्ट में काफ़ी अच्छा लुक देता है। मोबाइल चार्जर भी आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा, LED tail light इसके अंदर ऑप्शन है, 125 cc का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 9 bhp का एंड 10.4 न्यूटन मीटर टॉर्क देता है। सीट का स्पेस काफ़ी अच्छा है, 3 लोग आराम से इसके अंदर बैठ सकते हैं। माइलेज आप लोगों को 40 to 45 kmpl मिल जाएगा। सीट हाइट है इसका 775 mm का, जिससे कि शॉर्ट राइडर को कोई भी तरीके का दिक्कत नहीं होगा।
अब बात करते हैं नंबर 7 के स्कूटर का। तो नंबर 7 पे है Honda Grazia। Stylish and sharp look के साथ ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अगर आप लोगों को एग्रेसिव लुक वाला एक स्कूटर चाहिए तो। अभी लेटेस्ट प्राइस इसका बढ़ के चला गया है 1,04,000 रुपये तक का, और अगर आप लोग टॉप वेरिएंट लोगे तो उसका ऑन रोड प्राइस है 1,12,000। फीचर्स बहुत से है, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएगा, बट वो डिवाइडेड है दो पार्ट के अंदर। इसके अंदर आप लोगों को आइडल स्टॉप बटन मिल जाएगा जो कि ऑलमोस्ट सिमिलर है टू i3s hero का जो टेक्नोलॉजी है वो, यानी कि जब आप रुके होगे तो ऑटोमेटिकली आपका इंजन बंद हो जाएगा। Side stand engine cut off sensor भी इसके अंदर है। होंडा की ESP technology आप लोगों को मिल जाएगी जिससे आप लोगों को पावर डिलीवरी काफ़ी अच्छा मिलेगा। साइलेंट स्टार्ट ऑप्शन है इसके अंदर जो कि अगेन काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, और इसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगा LED headlight. अगर आप लोगों को स्मूथ राइड चाहिए तो मैं डेफिनेटली आप लोगों को ये स्कूटर रिकमेंड करूंगा, क्योंकि इसके अंदर 125 सीसी का एकदम से रिफाइन इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.14 bhp का एंड 10.3 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देता है। ये इंजन फैन कूल है। माइलेज आप लोगों को मिल जाएगा 40 to 45 kmpl तक का। सीट हाइट है इसका 708 mm का, 708 mm, जो कि बहुत अच्छा ऑप्शन है। अब बात करते हैं नंबर 6 के स्कूटर का। नंबर 6 पे है एप्रिलिया SR 160 या फिर जो लेटेस्ट आया है SXR 160। थोड़ा सा ओवर प्राइस ही है, बट अगर आप लोगों को कुछ अलग लुक चाहिए तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा, और साथ में इसका पावर भी काफ़ी अच्छा है। सो अगर आप लोगों को बाइक के इक्वल वाला पावर चाहिए तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को ये स्कूटर रिकमेंड करूंगा। न्यू 2022 के मॉडल का ऑन रोड प्राइस है 1,42,000 एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे 1,51,000 जाएगा एप्रिलिया SR 160 का। एप्रिलिया SXR 160 का ऑन रोड प्राइस है 1,50,000 तक। मैं आपको रिकमेंड करूंगा SXR, जो कि है एक मैक्सी स्कूटर जिसका पावर एंड फीचर्स काफ़ी अच्छा है। 160 सीसी का एयर कूल इंजन है इसके अंदर जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.84 bhp का एंड 11.6 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देता है। फीचर्स में आप लोगों को ABS मिल जाएगा जो कि बाकी किसी स्कूटर के अंदर नहीं आता है। 12 इंच के दोनों टायर्स है, ऑल LED scooter है, यानी कि इसका headlight, signal indicators and tail light सब का सब चीज़ यहाँ पे आप लोगों को LED में मिल जाएगा। फुल्ली LED instrument cluster आप लोगों को मिल जाएगा। इसका सस्पेंशन काफ़ी अच्छा है और सबसे बेस्ट बात इसका यह है कि इसका विंडशील्ड काफ़ी ऊपर है जिससे आप लोगों को हाई स्पीड में कोई भी तरीके का तकलीफ नहीं होगा। 7 लीटर का फ्यूल टैंक है जो कि अगेन एक और अच्छा ऑप्शन है। माइलेज आप लोगों को मिल जाएगा 32 से लेके 36 kmpl तक का एंड सीट हाइट है इसका 775 mm का। अब बात करते हैं नंबर 5 के बाइक का। तो नंबर 5 पे है होंडा एक्टिवा। एक्टिवा पहले से ही मार्केट में है और आज भी ट्रस्ट के लिए सबसे बेस्ट स्कूटर है ये। अगर आप घर पे ये बोलोगे कि मुझे एक्टिवा लेनी है तो कोई भी आप लोगों को मना नहीं करेगा, क्योंकि ये स्कूटर पहले से ही इंडियन मार्केट में है। सब 2022 के मॉडल्स का प्राइस टोटल 3% से बढ़ा है और उसी के वजह से इसका प्राइस भी बढ़ गया है। एक्टिवा का सबसे लोअर मॉडल के लिए आप लोग जाओगे तो उसका ऑन रोड प्राइस है 98,000 तक का। एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो उसका ऑन रोड प्राइस आता है 1,08,000 तक का। एक्टिवा 125 का इंजन एकदम से सुपर स्मूथ है, सर्विस नेटवर्क भी काफ़ी अच्छा है एंड कुछ मॉडर्न फीचर्स के साथ भी आता है। लुक में अभी भी ओल्ड एंड न्यू लुक का कॉम्बिनेशन है ये स्कूटर। 125 सीसी का फैन कूल इंजन है इसके अंदर, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.18 bhp का एंड 10.3 न्यूटन मीटर का टॉर्क देता है। माइलेज के लिए ये स्कूटर काफ़ी अच्छा माइलेज आप लोगों को दे देगा, 48 से 52 kmpl तक का। सीट हाइट है इसका 712 mm का। पिकअप काफ़ी अच्छा है स्कूटर का एंड आइडल पे आप लोगों को स्टॉप वाला स्विच मिल जाएगा। इसके अंदर आप लोगों को LED headlight मिल जाएगा, side stand engine cut off sensor भी मिल जाएगा और इसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगा मिक्स इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जिसके अंदर थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया है एनालॉग में और थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन दिया है डिजिटल के अंदर। अब बात करते हैं नंबर 4 के स्कूटर का, तो नंबर 4 पे है सुजुकी एक्सेस 125। अगर आप लोगों का लुक है कि आप लोगों को ज़्यादा माइलेज चाहिए, ज़्यादा फीचर्स चाहिए, तो डेफिनेटली मैं आप लोगों को ये स्कूटर रिकमेंड करूंगा। सुजुकी एक्सेस का लुक अभी भी थोड़ा सा ओल्ड है बट इसके अंदर लेटेस्ट सारे फीचर्स है एंड इंजन एकदम से मस्त रिफाइन है। सुजुकी एवनिस करके एक न्यू मॉडल आया है, वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है बट अभी बहुत सारे जगह पे वो अवेलेबल नहीं है, इसीलिए मैं आप लोगों को डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा सुजुकी एक्सेस 125। इसका ऑन रोड प्राइस जाता है 98,000 लोअर मॉडल का एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे जो कि है ब्लूटूथ वाला वेरिएंट, उसका ऑन रोड प्राइस जाता है 1,08,000 यानी कि 1,08,000 रुपीज़। सुजुकी एक्सेस 125 के अंदर 125 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.6 bhp का एंड 10 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देता है। माइलेज आप लोगों को बहुत ही अच्छा मिल जाएगा, 52 लेके 55 kmpl तक का। सीट हाइट है 773 mm का। इसके अंदर आप लोगों को फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा, टर्न बाय टर्न नेविगेशन मिल जाएगा, ऑल LED headlight मिल जाएगा, अंडर सीट स्टोरेज भी काफ़ी अच्छा है एंड इसका सबसे बेस्ट बात यह है कि इसको सिटी में चलाना बहुत ही ईजी है, साथ में इसका हैंडलिंग भी काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं नंबर 3 के स्कूटर का, तो नंबर 3 पे है TVS Jupiter 125। Just recently launch हुआ है ये स्कूटर और जैसे ही लॉन्च हुआ वैसे ही बहुत कम टाइम में काफ़ी अच्छा पॉपुलैरिटी इसने गेन कर लिया है, जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है डेफिनेटली। ऑन रोड प्राइस इसका जाता है 94,000 तक का एंड अगर आप लोग टॉप वेरिएंट के लिए जाओगे तो टॉप वेरिएंट का ऑन रोड प्राइस जाता है 1,04,000। Value for money scooter है ये, जिसमें आप लोगों को प्रैक्टिकल फीचर्स काफ़ी अच्छे मिल जाएंगे और एक बेटर रिफाइंड इंजन। 125 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.04 bhp and 10.5 newton metre torque देता है। सबसे बड़ा इसका सीट है और इसके अंदर का स्टोरेज भी सबसे बड़ा है इस सेगमेंट के अंदर। फीचर्स में आप लोगों को मिल जाएगा LED headlight, mix instrument cluster, front में आप लोगों को फ्यूल नॉब दिया है जो कि अगेन काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। स्टाइलिश एलो व्हील्स आप लोगों को इसके अंदर मिल जाएंगे, क्रोम फिनिश भी इसके अंदर आ जाता है जो कि काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। चार्जर इसके अंदर पहले से दिया गया है, एंड सबसे अच्छा बात यह है कि इसका फुट स्पेस काफ़ी बड़ा है। माइलेज आप लोगों को मिल जाएगा 45 टू लेके 50 kmpl तक का एंड सीट हाइट है इसका 765 mm का। अब बात करते हैं नंबर 2 के स्कूटर का, तो नंबर 2 पे है सुजुकी बर्गमैन। ये एक और मैक्सी स्कूटर है। सुजुकी एक्सेस के ऑप्शन में काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, सुपर स्पेशियस एंड स्टाइलिश लगता है ये स्कूटर। यस, कुछ लोगों को ये थोड़ा सा बल्कि लगेगा या फिर बोल सकते हैं कि पसंद नहीं आएगा क्योंकि ये बहुत ही बड़ा लगता है, but still one of the best option है ये। अगर आप लोगों को फीचर्स अच्छे चाहिए, अगर आप लोगों को लुक अच्छा चाहिए, सो डेफिनेटली मैं आप लोगों को ये स्कूटर रिकमेंड करूँगा। इसका प्राइस एक्सेस से ज़्यादा है। न्यू 2022 मॉडल का ऑन रोड प्राइस जाता है 1,09,000 और अगर आप लोग ब्लूटूथ वाले वेरिएंट के लिए जाओगे तो उसका ऑन रोड प्राइस जाता है 1,14,000। सुजुकी बर्गमैन में 125 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 8.58 bhp and 10 Newton metres का टॉर्क देता है। माइलेज आप लोगों को मिल जाएगा 48 टू 52 kmpl तक का। सीट हाइट है इसका 780 mm का। फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आप लोगों को मिल जाएगा। टर्न बाय टर्न नेविगेशन आप लोगों को मिल जाएगा। इसके अंदर आप लोगों को मिल जाएगा LED headlight और काफ़ी अच्छा अंडर the seat storage है इसके अंदर। ईजी टू राइड और हैंडल इन the city, एकदम से कंफर्टेबल है ये सिटी और हाईवे फन के लिए। अब बात करते हैं नंबर 1 के स्कूटर का, तो एनी गेस फॉर नंबर 1, क्योंकि नंबर 1 पे है TVS Ntorq। जब से लॉन्च हुआ है तब से बहुत सारे लोगों की ये पसंद है और क्यों नहीं, इसके अंदर फीचर सबसे अच्छा आप लोगों को मिल जाएंगे, स्टाइल काफ़ी अच्छा है इसका, लुक्स काफ़ी अच्छा है इसका, पावर एंड बजट भी सबसे अच्छा है। सो डेफिनेटली कोई भी बंदा ये स्कूटर लेना चाहेगा। लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस है इसका 1 लाख तक का, जो कि लोअर मॉडल का है। एंड अगर आप लोग टॉप मॉडल के लिए जाओगे तो उसका ऑन रोड प्राइस जाता है 1,10,000। एनटॉर्क में आप लोगों को मिल जाएगा GPS navigation, Bluetooth connectivity, अच्छा and powerful engine, fully digital instrument cluster. New XP edition में आप लोगों को दो राइडिंग मोड्स मिल जाएंगे, जिसके अंदर एक है स्ट्रीट वाला एंड दूसरा है रेस मोड, जिसके अंदर पावर काफ़ी अच्छा आप लोगों को मिल जाएगा। 125 सीसी का एयर कूल इंजन है जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 10.2 bhp का एंड 10.06 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क देता है। सीट हाइट इसका काफ़ी अच्छा है 770 mm का। बेस्ट ऑप्शन है आज के डेट में अगर आप लोगों को चाहिए, अगर आप लोगों को कॉलेज के लिए चाहिए, अगर आप यंगस्टर हो, सो डेफिनेटली मैं आप लोगों को ये स्कूटर रिकमेंड करूंगा। So that's it from my side. But कुछ और स्कूटर्स है जो कि एज अ ऑनरेबल मेंशन मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा, जो कि अभी तक मार्केट में अवेलेबल नहीं है या फिर आए नहीं है। पहला है सुजुकी एवनिस एंड दूसरा है यामाहा एरोक्स 155। ये अभी मार्केट में आने के बाद डेफिनेटली काफ़ी अच्छा कॉम्पिटिशन होगा, बट ये हम लोग देखेंगे आगे चल के, जब हम लोग लिस्ट बनाएंगे, आगे चल के जब हम इनको देखेंगे तभी पता चलेगा कि कितने प्रैक्टिकल है ये दोनों scooters. So that's it from my side. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को इसके अलावा कोई भी तरीके का डाउट है तो आप लोग नीचे कमेंट कर देना। एंड हाँ, please do follow me on my Instagram and Facebook. Bye bye.